Hi guys, welcome back to my channel. I am Ekta और आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ AMAZON TUNICS HAUL और बहुत टाइम बाद मैं कर रही हूँ एक अमेज़ॉन डेडिकेटेड वीडियो, तो मुझे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है।
Great Indian festival sale is live now and best offers start हो चुके हैं फोर्थ ऑफ अक्टूबर से। बेस्ट डिस्काउंट मिल रहे हैं आपको सारी चीज़ों पे, फैशन एंड ब्यूटी कैटेगरी पे, एंड इन दोनों ही नहीं बाकी और कैटेगरीज पे भी आपको काफ़ी अच्छे ऑफर्स मिल रहे हैं। तो you should definitely check it out, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
आप प्लीज़ बताना कमेंट सेक्शन में कि अगर आपको और अमेज़ॉन से रिलेटेड वीडियोस देखनी है ना, हॉल वीडियोस देखनी है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप बता देना मुझे। बट हाँ, अभी बात कर लेते हैं सारे ट्यूनिक्स की जो कि मैंने ख़रीदे हैं अमेज़ॉन से। एंड हाँ, लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले मैं आपको बहुत ही प्यारे कलर का ट्यूनिक दिखाती हूँ। I love this colour. मुझे ट्यूनिक से ज़्यादा <laughs> वो कलर अच्छा लग रहा है और ये है वो tunic guys. This is the first tunic जो कि मैंने अमेज़ॉन से लिया है। बर्न्ड ऑरेंज कलर है इसका। ऐसे कलर में मेरे पास कोई भी चीज़ नहीं है और बहुत सुंदर लगता है ये। वैसे तो इसमें काफ़ी सारे कलर्स अवेलेबल थे, मैंने यही पर्टिकुलर कलर लिया। देन आपको इसके नेक एरिया पे ये पूरी एम्ब्रॉयडरी की डिटेलिंग मिलती है। बहुत सुंदर एम्ब्रॉयडरी हो रखी है। Sky blue and yellow colour से हल्का हल्का पिंक कलर भी आपको दिखेगा इसमें। देन उसके बाद आपको थ्री फोर स्लीव्स मिलती है एंड आपको ये जो डोरी लगी हुई है ना इसकी स्लीव्स पे, उस पे आपको ये टैसल्स मिल जाते हैं। उसके बाद ये है नीचे से ऐसा कुछ पैटर्न। इसके गले पे भी आपको ना ऐसी डोरी मिलती है। ओवरऑल मुझे ये ट्यूनिक बहुत अच्छा लगा। इसे आप धोती पैंट्स के साथ स्टाइल कर सकते हैं, जीन्स के साथ स्टाइल कर सकते हैं। कैजुअल वियर के लिए परफेक्ट है गाइस। अगर आप कॉलेज गोइंग गर्ल हो ना तो डेफिनेटली आपको ये परचेज कर लेना चाहिए। हाईली हाईली रिकमेंडेड मेरी तरफ से। एंड हाँ, इसका फैब्रिक है रेयॉन, तो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है वेयर करने में। नेक्स्ट है मेरे पास chikankari tunic. ये भी बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। This is like the short kurti, लेकिन ट्यूनिक स्टाइल में है ये। So this is the tunic guys. Red colour का ट्यूनिक है, शॉर्ट कुर्ती भी बोल सकते हैं आप इसको, इसलिए मैंने इंक्लूड करी है। इसमें आपको ऐसे कुछ चिकनकारी वर्क मिलता है पूरे कुर्ते के फ्रंट पे। और प्लीज़ बेयर विद मी क्योंकि ये कई बार धुल चुका है ना, तो इसलिए आपको ऐसा दिख रहा है और मैंने आयरन भी नहीं किया हुआ इस पर। और पीछे की साइड भी ऐसा पैच वर्क आपको मिलेगा, पूरा हैंडवर्क है, चिकनकारी वर्क जो होता है। मुझे तो काफ़ी पसंद है, काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पे भी मुझे मिल गई थी लकीली ये, और बहुत ज़्यादा सुंदर भी लगती है। अगर आप इसको स्किनी जीन्स वगैरह पे पहनोगे ना तो बहुत अच्छी लगेगी ये। इसका फैब्रिक कॉटन है तो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। एंड आप इसकी हालत से तो पता लगा ही लोगे कि मुझे ये वाला ट्यूनिक कितना पसंद है। मैंने इसको कई बार पहन लिया है, कई बार ये धुल चुका है, एंड फिर भी इसका कलर वैसे का वैसे ही है। तो मुझे तो ये काफ़ी ज़्यादा पसंद है एंड आपको भी ख़रीदनी चाहिए। Next I have is this blue colour में tunic guys, this is very beautiful again. <laughs> वैसे मैं सबको ही ब्यूटीफुल बोल रही हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ गाइस, सारे के सारे बहुत ही ज़्यादा सुंदर हैं। ये नेवी कलर का ट्यूनिक है जो कि मैंने लिया है, इस पर भी ये एम्ब्रॉयडरी मिलती। अच्छा, इसमें जरी वाला वर्क भी मिल जाएगा हल्का हल्का। मैं ज़रा आपको पास से दिखाती हूँ तब आपको पता लगेगा। तो you can see इस पर कितना सुंदर वाला काम हो रखा है, मुझे तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। वैसे ओवरऑल ट्यूनिक पे कुछ नहीं हुआ है, सिर्फ नेक पे आपको वर्क मिलेगा, लेकिन ये रियॉन फैब्रिक है तो बहुत कंफर्टेबल है वियर करने में। और आप चाहें तो इसको घर पे पहन सकते हैं, बाहर पहन सकते हैं, ऑफिस में पहन सकते हैं, कॉलेज में पहन सकते हैं, बहुत जगह आप इसको पहन सकते हैं, मार्केट जा रहे हो तब पहन सकते हैं। एंड ये तो काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल था, आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। अच्छा, नेक्स्ट जो ट्यूनिक मैं गाइस आपको दिखा रही हूँ ना, वो बहुत ही ज़्यादा श्रिंक हुआ है, मतलब गुजला हुआ है, क्योंकि मैंने इसे काफ़ी टाइम से नहीं पहना हुआ है और ये I think दो तीन बार मैंने पहन लिया है, धुल के फिर मैंने अलग ही रख दिया था। उसके बाद मुझे आज वीडियो बनानी थी ना, तब जाके मैंने कोने में से निकाला है ये। इसको मैं काफ़ी टाइम पहले ख़रीद चुकी हूँ, लेकिन मैंने सोचा इस वीडियो में इंक्लूड कर दूँ क्योंकि ये भी ट्यूनिक है। तो ऐसे कुछ मिलेगा आपको ये tunic guys. Light pink colour जो होता है ना, पीच वाला कलर, तो ऐसा आपको इसका कलर मिलेगा। साथ में आपको ऐसे हेक्सागन प्रिंट मिलेंगे पूरे ट्यूनिक पे, पूरा प्रिंटेड ट्यूनिक है गाइस, इस पे कोई एम्ब्रॉयडरी आपको नहीं मिलेगी। इसका ब्रांड है रंग रीति एंड इसका साइज़ जो है ना थर्टी टू साइज़ है गाइस। तो धुलने के बाद ना ये थोड़ा सा श्रिंक हो गया था क्योंकि इसका कॉटन फैब्रिक है, हल्का सा ये श्रिंक हो गया। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप एक साइज़ अप लो अपना इसमें अगर आप ले रहे हो तो। बाकी मैं प्रिंट की बात करूँ तो बहुत ही प्यारा प्रिंट है, मतलब इसमें फ्लावर प्रिंट भी आपको मिलेगा, साथ में आपको बी भी बनी हुई मिलती है जगह जगह पे। और इसकी थ्री फोर स्लीव्स हैं, थोड़ा सा डिफरेंट पैटर्न है इसका, मतलब जो प्रिंट है ना वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, डिफरेंट सा, और इसका कलर भी बहुत सुंदर लग रहा था। तो डेफिनेटली मेरी तरफ से तो हाँ है, इस ट्यूनिक के लिए ज़रूर ख़रीद लें आप। लास्ट जो ट्यूनिक है गाइस वो बहुत ही ब्यूटीफुल है, थोड़ा सा फेस्टिव अप्रोप्रिएट है, क्योंकि मैंने जितने भी दिखाए हैं गाइस वो कैजुअली भी आपके लिए चल जाएंगे, लेकिन इसमें थोड़ा सा फेस्टिव वाला काम है इसीलिए तो मैंने लास्ट में दिखाया है, वो है ये गाइस। तो इसके नेक पे ना आपको ये एम्ब्रॉयडरी तो मिलती है, लेकिन साथ में आपको ऐसे फेक मिरर का वर्क भी मिलता है। प्लस ये पिंक कलर का है गाइज, जो डार्क पिंक कलर नहीं होता वो वाला कलर है। इस पे अभी अच्छी तरीके से पकड़ नहीं रहा कैमरे पे, लेकिन बहुत सुंदर है रियल में। And I love the embroidery, I love the fit of this tunic guys. इसकी स्लीव्स पे भी ना आपको ऐसे सुंदर से ऐसे मिलते हैं फेक मिरर बने हुए, तो मुझे तो काफ़ी क्यूट लगता है ये ट्यूनिक। और पता है ये नवरात्रे आ रहे हैं ना, तो उस टाइम पे तो ये बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप इसको एक धोती पैंट के साथ करते हो स्टाइल, साथ में आप ऑक्सीडाइज ज्वेलरी पहन लो तो क्या ही सुंदर लगेगा ये। प्लस इसका फैब्रिक है कॉटन, बहुत सॉफ्ट वाला फैब्रिक है। और हाँ, इसको भी मैं वॉश कर चुकी हूँ एक बार, तो ये ना कुल मिला के वॉश्ड रिव्यू ही मैं दे रही हूँ आपको। श्रिंक नहीं हुआ है तो ये चीज़ मुझे काफ़ी सही लगी। एक जो ट्यूनिक है उसमें श्रिंक हो गया था हल्का सा, बाकी सारे मुझे काफ़ी सही लगे। एंड मेरी तरफ से तो डेफिनेटली हाईली रिकमेंडेड है सारे के सारे, सबकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। सबके लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो मेक श्योर आप ज़रूर चेक कर लें। अगर आपको कुछ ख़रीदना है तो आप उन लिंक पे क्लिक करके जाके ख़रीद सकते हैं। एंड ये था वो last product. So that's it for today's video guys. I hope आपको मेरा ये AMAZON tunics haul पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर सकते हैं आप। एंड प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आपको ऐसे अमेजिंग हॉल्स दिखते रहें मेरे चैनल पे। एंड मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलूंगी, तब तक के लिए good bye, take care, love you.